Hello friends, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग सॉल्व करेंगे जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट। पूरे 40 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। 40 प्रश्न में से आपके जितने भी प्रश्न सही होते हैं तो लास्ट में आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। और भी क्लासेस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको सभी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासेस मिल जाएंगी। इन क्लासेस की अगर आपको फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with sahil. वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं इस क्लास को, ठीक है। कम समय में बेहतरीन अपनी प्रिपरेशन करनी है तो ये कंप्लीट सिलेबस नोट्स आप लोग हमारा परचेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी भी लिंक दे दिया हूँ। मात्र एक सौ उनचास रुपये में आपको मिल रहा है pet exam का पूरा सिलेबस नोट्स, ठीक है। ये कंप्लीट सिलेबस नोट्स हैं, ठीक है। सिर्फ 500 छात्रों के लिए इसका जो प्राइस रखा गया है एक सौ उनचास रुपये। बाकी सभी सब्जेक्ट के इसमें क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। 5 प्रैक्टिस सेट भी आपको इसमें फ्री दिए जा रहे हैं, ठीक है। चलिए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। जितने भी लोग क्लास में आ गए हैं सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है क्या? जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है क्या? फर्स्ट का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर आना स्टार्ट हो गया है। जैन धर्म का आधारभूत भूत जो है बिंदु क्या है, तो वो है अहिंसा, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। चलिए, युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, वह कौन सा युद्ध है जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई थी, ये आपको बताना है। दूसरा का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। दूसरा का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो वह युद्ध है तराइन का द्वितीय युद्ध। कब हुआ था? उन्नीस सॉरी ग्यारह सौ बानवे में, ठीक है। प्रथम पूछे तो ग्यारह सौ इक्यानवे में, ठीक है। तो तराइन के द्वितीय युद्ध में भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई। ऑप्शन इसका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हुआ, ठीक है, 1526 में। और पानीपत का तृतीय युद्ध 1761 में हुआ था, ठीक है। और पानीपत का द्वितीय युद्ध जो है 1556 में हुआ था। ये युद्ध आपको पता होना चाहिए, ओके। चलिए भाई अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सिंधु सभ्यता के किस स्थल को मृतकों का टीला कहा जाता है? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। अगर आपको सिलेबस नहीं पता है कि कहाँ से किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं pet exam में, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सिलेबस की लिंक आपको मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। थर्टी क्वेश्चंस में इसमें आपका जो है इतिहास हो गया, जियोग्राफी हो गया, इकोनॉमी हो गया, ठीक है, साइंस हो गया, आंदोलन हो गए, तो इसके 30 क्वेश्चन है। बाकी 10 क्वेश्चंस आपकी स्टेटिक जीके के हैं, अभी मैं करवाऊंगा। तो मृतकों का टीला कहा जाता है भाई मोहनजोदड़ो को, ओके। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अकबर ने किसे जरी कलम की उपाधि दी? अकबर ने किसे जो है जरी कलम की उपाधि दी? फोर का जवाब देने का प्रयास करेंगे। फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जवाब देने का प्रयास करेंगे। और जितने लोग चैनल से नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेंगे। जो भी UPSSSC PET EXAM की अपडेट है वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी, ऑथेंटिक अपडेट देखने को मिलेगी। अकबर ने किसे जरी कलम की उपाधि दी थी?
तो मोहम्मद हुसैन को दिया था, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अष्ट प्रधान मंत्रिपरिषद किसके काल में थी? जवाब देने का प्रयास करेंगे। अष्ट प्रधान मंत्रिपरिषद किसके काल में थी? फाइव का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अष्ट प्रधान मंत्रिपरिषद किसके काल में थी? तो ये शिवाजी के काल में थी अष्ट प्रधान मंत्रिपरिषद। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है, यहाँ पे देख सकते हैं। नेहरू राष्ट्रभक्त हैं, क्या है? नेहरू राष्ट्रभक्त हैं, जबकि जिन्ना राजनीतिक कथन किसका है? एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ। नेहरू राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना राजनीतिक कथन है, यह कथन किसका है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का अगर आप लोगों को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग भाई वीडियो को रोक भी सकते हैं, और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज आप लोग बेहतरीन लाइक का टारगेट पूरा करेंगे मेरा। तो यह कथन जो है किसका है, ध्यान रखिएगा, मौलाना आज़ाद का है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित की? विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित की? सेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार किसने स्थापित की? राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने स्थापित की। ओके, ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्वायत्त शासन का जनक किसे माना जाता है? स्वायत्त शासन का जनक किसे माना जाता है? एट का जवाब देने का प्रयास करेंगे। स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, सीधे छपने वाले प्रश्न है आपके एग्जाम में। एग्जाम डेट आप सभी को पता है, चार पालियों में आपका एग्जाम होगा, दो डेट में होगा, पंद्रह और सोलह अक्टूबर को, ठीक है। स्वायत्त शासन का जनक किसे माना जाता है? pet exam की बेहतरीन प्रिपरेशन आप सभी लोग करें। आप सभी को पता है जैसे ये पेट का एग्जाम होगा अक्टूबर में 2023 की स्टार्टिंग में ही आपको न्यू लेखपाल भर्ती देखने को मिलेगी, लोअर पीसीएस की वैकेंसी देखने को मिलेगी और भी अन्य विभागों में यानी कि अन्य पोस्टें आएंगी। तो बेहतरीन तैयारी करें, पचहत्तर प्लस स्कोर मान के चलिए, तभी आप लोग मेंस में एलिजिबल होंगे। स्वायत्त शासन का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड रिपन को माना जाता है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? तो इसका समर्थन किए थे M A Jinnah. Okay, option इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब पर शासन करने के लिए कौन बनाए गए परिषद का सदस्य नहीं था? पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब पर शासन करने के लिए कौन बनाए गए परिषद का सदस्य नहीं था? तो एच एम इलियट नहीं था सदस्य में। ओके, ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, रणजीत सागर बांध अब स्थित है किस नदी पर? जवाब देने का प्रयास करेंगे। रणजीत सागर बांध अब स्थित है किस नदी पर? इलेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
रणजीत सागर बांध अब स्थित है कहाँ पे? तो ये है रावी नदी पर। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस राज्य में है? पंजाब राज्य में है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, भारत की जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड जाति का है, किस जाति का है ये? ये जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड। ट्वेल्व का जवाब देने का प्रयास करेंगे। ये संथाल जाति का है, ठीक है, ये जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारत का प्रथम अंटार्कटिका अभियान का नेतृत्व किया था किसने? भारत का प्रथम अंटार्कटिका अभियान का नेतृत्व किया था किसने? थर्टीन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। ये क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो भारत का प्रथम अंटार्कटिका अभियान का नेतृत्व किए थे doctor S Z Kasim. Okay, option इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अधिकांश भारतीय जनजातियों का संबंध किस समूह से है? अधिकांश भारतीय जनजातियों का समूह समूह जो है किससे है, किस संबंध, ये आपको बताना है। अधिकांश भारतीय जनजातियों का संबंध किस समूह से है? 14 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सभी का आंसर आना स्टार्ट हो गया है। एक बार फिर से सभी को गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो अधिकांश भारतीय जनजातियों का संबंध किस समूह से है? तो ऑस्ट्रेलियाई से है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक यंत्र कौन सा है? भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र है कौन सा? तो भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र है धारवाड़ तंत्र। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना प्रारंभ की गई थी कब? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना प्रारंभ की गई थी कब? स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना प्रारंभ की गई थी कब? उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रारंभ की गई थी, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। सेवनटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? तो राजकोषीय घाटे का जो है सबसे अधिक योगदान है। ओके, ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी फिफ्टीन है क्या एक? जी फिफ्टीन एक क्या है? विकसित देशों का संगठन या विकासशील देशों का संगठन या यूरोपीय देशों का संगठन या एशिया के देशों का संगठन। एटीन का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो जी फिफ्टीन एक जो है विकासशील देशों का संगठन है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी फिफ्टीन की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ नवासी में, ये भी एग्जाम में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। चलिए, इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है आपका। चलिए, भारत में आर्थिक उदारीकरण करने का श्रेय किसे प्राप्त है? 19 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। भारत में आर्थिक उदारीकरण का जनक या श्रेय किसे प्राप्त है?
पीवी नरसिम्हा राव को प्राप्त है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वनों के संरक्षण एवं संवर्धन को कहा जाता है क्या? ट्वेंटी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। वनों के संरक्षण एवं संवर्धन को कहा जाता है क्या? तो वनों के संरक्षण एवं संवर्धन को कहा जाता है सिल्वीकल्चर। क्या कहा जाता है? सिल्वीकल्चर कहा जाता है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। लोकसभा के इतिहास में औपचारिक रूप से प्रस्तुत पहला अविश्वास प्रस्ताव जिसे विचार के लिए स्वीकार किया गया, किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? ये 21 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। यह जो है किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? 21 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको समय-समय से मिलता रहे। तो लोकसभा के इतिहास में औपचारिक रूप से प्रस्तुत पहला अविश्वास प्रस्ताव जिसे विचार के लिए स्वीकार किया गया, यह किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? यह प्रस्तुत किया गया था मीनू मसानी के द्वारा। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अभी तक राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार घोषित किया गया है? Very very most important question है। अभी तक राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार घोषित किया गया है? 22 को जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो अभी तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया है। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ओके, चलिए, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया था किसने? लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया था किसने? 23 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया था किसने? तो बलवंत राय मेहता समिति द्वारा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का जो है सुझाव दिया गया। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, संसदीय व्यवहार में शून्यकाल भारत में कब शुरू हुआ था? 24 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। संसदीय व्यवहार में शून्यकाल भारत में कब शुरू हुआ था? तो शून्यकाल जो भारत में स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ बासठ में स्टार्ट हुआ था। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, लोकसभा का महासचिव उसके सचिवालय का प्रमुख है और क्या चुना जाता है, किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, ये आपको बताना है। लोकसभा का महासचिव उसके सचिवालय का प्रमुख है और वह जो है अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा? यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो उसका प्रतिरोध क्या रह जाएगा? एक चौथाई रह जाएगा। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कॉर्नेलाइट किसका अयस्क है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। कॉर्नेलाइट किसका अयस्क है? साइंस के क्वेश्चन आपके स्टार्ट हो गए हैं। कॉर्नेलाइट किसका अयस्क है?
तो कॉर्नेलाइट जो है मैग्नीशियम का अयस्क है, ऑप्शन इसका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कार्बन की मात्रा का सही अवरोही क्रम चुनिए। कार्बन की मात्रा का सही अवरोही क्रम आपको चुनना है। 28 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग। कार्बन की मात्रा का सही अवरोही क्रम चुनना है आपको। तो इसमें सबसे पहला आ जाएगा कच्चा लोहा, ढलवा लोहा, मृदु इस्पात, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि इस लोहे का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा है, तो वो पीटवा लोहा आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बीसीजी का टीका निम्न में से किसमें लगाया जाता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बीसीजी का टीका निम्न में से किसमें लगाया जाता है? बीसीजी का टीका किसमें लगाया जाता है? जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए, मियादी बुखार में शरीर का मुख्य रूप से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? अगर मियादी बुखार आता है तो शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होगा? आंत प्रभावित होगी, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ से आपके स्टेटिक जीके के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। ध्रुपद गायन क्षेत्र में दक्षता प्राप्त बालकृष्ण बुआ का संबंध निम्नलिखित में से किस घराने से है? जवाब देंगे 61 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ध्रुपद गायन क्षेत्र में दक्षता प्राप्त बालकृष्ण बुआ का संबंध निम्नलिखित में से किस घराने से है? तो इनका संबंध है ग्वालियर घराने से। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। ऑल राउंड व्यू नामक पुस्तक लिखी थी किसने? जवाब देंगे सभी लोग। ऑल राउंड व्यू नामक पुस्तक लिखी थी किसने? तो इमरान खान ने लिखी थी, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ये पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री थे, ठीक है, और क्रिकेटर भी थे। चलिए, एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? तो एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी हैं गोपी थोनाकल। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न में स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा कि भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ध्यान रखिएगा, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान बरेली में स्थित है। ऑप्शन इसका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? जवाब देने का प्रयास करेंगे। भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो ये सम्मानित किया गया था राजीव गांधी जी को। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाई अगले प्रश्न को चलते हैं। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि international centre for settlement investment disputes निम्नलिखित में से आपका किससे जुड़ा हुआ है?
International centre for settlement of investment disputes निम्नांकित में से किससे जुड़ा हुआ है? तो ये जो है वर्ल्ड बैंक से है, विश्व बैंक से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन इसका जो है आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? वंशीगढ़ डीसी। चलिए, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है, कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। ऑप्शन इसका जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाए। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान ये किस राज्य में है? कमेंट बॉक्स में छाप देंगे सब लोग। चलिए, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? श्रीमती प्रतिभा पाटिल है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन एक सम्मिलित नहीं है? 69 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, कौन एक सम्मिलित नहीं है? यहाँ पे देश एक तरफ है, एक तरफ मुद्रा है। तो म्यांमार की क्या है मुद्रा, थाईलैंड की बहत है, कंबोडिया की दिनार नहीं है। तो कंबोडिया की मुद्रा क्या है? रियाल है। क्या है? रियाल, ठीक है। बाकी वियतनाम की आपका जो है डॉग है। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक शहर को भारत का शून्य मील केंद्र कहते हैं? जवाब देंगे, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का शून्य मील केंद्र कहते हैं? तो ये कहा जाता है नागपुर को। ऑप्शन इसका जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके सो फ्रेंड्स, ये थे आपके जीके जीएस के टॉप 40 क्वेश्चंस। इन 40 क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस करेक्ट हुए हों तो आप लोग अपना नाम स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं जान सकूं कि इनका क्या स्कोर अभी जा रहा है। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जितना भी स्कोर गया हो कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। और भी क्लासेस आप लोग देखते रहें, पिछली क्लासेस को जरूर देखें, रिवीजन आप लोग करते रहें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी UPSSSC PET exam की अपडेट आएगी, यूपी बीएड काउंसलिंग की अपडेट आएगी, टीचिंग से रिलेटेड कोई भी अपडेट है, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। Thank you so much.